गुजरात की मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी कहते थे कि जैसे जैसे रुपिया गिरता है वैसे वैसे प्रदान मंत्री की साख गिरती है उस हिसाब से तो मोदी जी की साख और प्रतिष्ठा किस गटर में चली गई इसका अनुमान लगाना ही बड़ा मुश्किल है 26 माई 2014 को जब प्रधान मंत्री पद की शपत ली नरेंद्र मोदी जी ने तो रुपिया 58 रुपे 86 पैसे था प्रती डॉलर आज रुपिया 23 मार्च को 83 रुपे 60 पैसे पर पहुँच गया अब आपको लगेगा कि रुपए के गिरने से मुझे क्या फर्क पड़ता है ये तो बड़ी बड़ी बाते हैं रुपए के गिरने से आपको बहुत फर्क पड़ता है रुपए के गिरने का मतलब क्या है कि जो चीज पहले 60 में आ सकती थी अब वो 84 में आती है मतलब जिस चीज के लिए आपको एक डॉलर करिबने के लिए 60 रुपए देने पड़ते थे अब उसके लिए 84 रुपए देने पड़ रहे तो हर वो समान जो हम आयात करते हैं उसका बिल भड़ेगा जैसे कच्चा तेल हो गया कच्चे तेल के लिए पहले जहां पर आप एक डॉलर के लिए 60 रुपए देते थे अब उस एक डॉलर के लिए हम मोटा मोटा 84 रुपए दे रहे हैं तो जब वो बढ़ेगा तो यहां पर भी कीमते बढ़ेंगी जब यहां पर कीमत पेट्रोल डीजल की बढ़ेगी और क्यूंकि डीजल से ही जादा तर ढुलाई का काम होता है सबजी फल अंडे समान इत्यादी सब महंगा होगा जब महंगाई बढ़ेगी तो RBI जो है वो रेट बढ़ाएगी महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जब रेट बढ़ेगा तो EMI बढ़ेगी EMI मतलब अगर आपने स्टूडेंट लोन अगर आपने कार लोन अगर आपने होम लोन इस तरह की चीज़े लिए तो उनकी ब्याजदर बढ़ जाएगी उनकी EMI बढ़ जाएगी जादा पैसा देना होड़ेगा तो रुपय का कमजोर होना अर्थ व्यवस्था का कमजोर होना और देश के कमजोर होने पर है और असलियत ये है कि नरेंद्र मोदी जी को रुपया साप से कम पर दिया गया था और उन्होंने रुपया 84 के पास पहुँचा दिया मुझे लगता है कही पेटरोल की तरे शतक लगाने के बाद रूपय में भी तो सेंच्री लगाने का अंदेशा नहीं है और कुछ नहीं तो मुख्य मंतरी रहते अपनी ही बात सुन ले जैसे जैसे रूपया गिरता है प्रधान मंतरी की साख गिरती है